प्यारे विद्यार्थियों, आज के वीडियो लेक्चर में एक बहुत ही प्यारा, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक का अध्ययन करेंगे जिसका नाम है मेडिसिन या ड्रग्स, जिसको हिंदी में औषध या औषधि कहते हैं। हमेशा बोर्ड एग्जाम में इससे शॉर्ट क्वेश्चन और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन निश्चित रूप से पूछे जाते हैं। नीट के एग्जाम में, जेईई मेन, जेईई एडवांस के एग्जाम में भी इससे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसे खूब बेहतरीन ढंग से गर्दा उड़ा के सीखना है ताकि आपको आगे चलने के बाद कहीं कठिनाई महसूस नहीं हो। तो चलिए इसे हम लोग शुरू करते हैं। देखिए, इस टॉपिक को इस दृष्टिकोण से भी हम लोग को अध्ययन करना है क्योंकि यह दैनिक जीवन से संबंधित है। कोई ऐसा घर, कोई ऐसा परिवार आज के परिवेश में नहीं है जो दवा औषधि से अछूता है। तो आपके मस्तिष्क में एक प्रश्न आता होगा कि सर औषधि क्या है, मेडिसिन क्या है, तो जानिए इसके बारे में। अब देखिए, ये कोई नया चीज नहीं है, यह भी एक प्रकार का रासायनिक पदार्थ ही है। तो वैसे रासायनिक पदार्थ जिसका अणुभार कम होता है, मानना है कि सौ से लेके पाँच सौ यू तक होता है, जिसका प्रयोग बीमारियों के इलाज, निवारण, निदान में हम लोग प्रयोग करते हैं, उसी को औषधि या मेडिसिन या ड्रग्स के नाम से जानते हैं। कुछ लोगों का मानना है कि दोनों अलग अलग चीज होता है, इस पर मैं डिस्कस कर रहा हूं। तो कोई आपसे पूछे कि औषधि क्या है तो आप जवाब दे दीजिएगा कि निम्न अणुभार वाले सौ से लेके पांच सौ यू निम्न अणुभार वाले रासायनिक पदार्थ जिनका प्रयोग रोगों के निदान, निवारण एवं उपचार के लिए किया जाता है उसे मेडिसिन कहा जाता है। कुछ महत्वपूर्ण मेडिसिन का नाम आप लोग एग्जाम्पल के तौर पे लिख दीजिएगा, जैसे ए जेड टी, इसका नाम आप इलेवन से ही सुनते हैं, इसी को एजिडोथाइमिडीन कहते हैं। इसका प्रयोग एड्स के रोकथाम में प्रयोग किया जाता है। याद रखें, कई बार यह क्वेश्चन पूछा गया है, एड्स के रोकथाम, एड्स के रोकथाम में प्रयोग किया जाता है। याद रखिएगा, यह एड्स के वायरस को मारता नहीं है, यह एड्स के वायरस से फाइट करता है, उसकी ग्रोथ को बढ़ने नहीं देता है। ठीक है, अभी तक एड्स के लिए कोई कारगर दवा नहीं बनाई गई है, अर्थात यह H I V one infection के इलाज में प्रयोग किया जाता है। उसी प्रकार आप सुन के आए हैं सिसप्लाटिन और टैक्सोल, ये भी कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। यह कैंसर कैंसर के इलाज में प्रयोग किया जाता है। कैंसर के इलाज में इसका प्रयोग किया जाता है, अर्थात इसे हम एंटी कैंसर एजेंट कह सकते हैं। एंटी कैंसर एजेंट है। इसे कैंसर की औषधि बनाई जाती है। कैंसर के इलाज में इन औषधियों का प्रयोग किया जाता है, इन रासायनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाता है। देखिए, मलेरिया बीमारी का नाम आप सुने होंगे, यह मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से होता है। डी डी टी जब पढ़ा रहे होंगे तो वहां बताए होंगे कि मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से मलेरिया बीमारी होती है। इसमें जड़ों जड़ों के ठंडक लग लग के बुखार आती है और हाई फीवर हो जाता है। इसके इलाज के लिए जो दवा है क्विनीन है। याद रखिएगा, कुनैन आप दवा पढ़ के आए हैं, वर्ग आठवां नौवां में विज्ञान में पढ़े होंगे, ठीक है। ये क्विनीन मेडिसिन है। यह सिनकोना ट्री, सिनकोना पौधा होता है जो साउथ अमेरिका में बहुत ज्यादा पाया जाता है, उसी के छाल से बनाया जाता है। तो ये क्विनीन दवा जो होते हैं आइसोलेटेड फ्रॉम सिनकोना ट्री मैंने लिख दिया है, इसी से प्राप्त किया जाता है। यह एक एंटी मलेरियल ड्रग्स है, या अर्थात मलेरिया के इलाज में इसका प्रयोग किया जाता है। क्लोरोक्वीन एक मेडिसिन है, यह भी एक एंटी मलेरियल ड्रग्स है। यह दवा तो बड़ा ही प्रचलित है, टी बी में हमेशा, आज अभी सुने होंगे आप। हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन, यह भी एंटी मलेरिया ड्रग्स है। इसका प्रयोग अर्थराइटिस बीमारी के इलाज, गठिया के इलाज में भी किया जाता है। अभी इसका डिमांड कई देशों में हो गया कि यह कोरोना कोविड नाइनटीन के कोविड नाइनटीन के इलाज में भी इसका प्रयोग डॉक्टरों ने किया। तो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन एक एंटी मलेरियल ड्रग्स है, अभी इसका प्रयोग इस कोरोना के इलाज में भी डॉक्टर कर रहे हैं, लेकिन यह दवा डॉक्टर के सुपरविजन में ही इस्तेमाल करना है, ऐसे आपको नहीं लेना है। इसी प्रकार बहुत सारे पेन किलर का आप नाम सुने होंगे, रोज सुन रहे होंगे, पैरासीटामोल लाओ, कई कंपनियां कई नामों से बनाई हुई, कोई पेसीमोल बनाया है, कोई पैराजेसिक बनाया है, कोई कालपोल बनाया है। तो उसमें होता है पैरासीटामोल, बहुत ही महत्वपूर्ण पेन किलर है, ठीक है, उदाहरण दे सकते हैं। एस्प्रिन का नाम आप सुने होंगे, ठीक है, इसी को टू एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड कहते हैं। यह एक पेन किलर है, याद रखिएगा। कैसा दवा है? पेन किलर है, पेन किलर है, दर्द निवारक दवा है। तो कोई पूछे औषधि क्या है तो आप इसे डिफाइन कर दीजिएगा, एक दो एग्जाम्पल दे दीजिएगा। यह उदाहरण निश्चित रूप से याद होना चाहिए। ए जेड टी एड्स के इलाज में, सिस्प्लाटिन और टैक्सोल किसके इलाज में किया जाता है? कैंसर के इलाज में। क्विनीन है, कुनैन दवा जो का नाम सुन के आए होंगे आप, क्लोरोक्वीन है, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन है, यह एंटी मलेरियल ड्रग्स है जिसका प्रयोग मलेरिया के उपचार में किया जाता है। एस्प्रिन है जिसको टू एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड कहते हैं, यह पेन किलर है, इसका प्रयोग दर्द निवारक के रूप में हम लोग प्रयोग करते हैं। यह बुखार को भी कम करता है, हार्ट अटैक से उत्पन्न दर्द को शांत करने के लिए भी एस्प्रिन का प्रयोग किया जाता है। तो पहले इतना नोट कीजिए, हम आगे चर्चा कर रहे हैं।
चलिए इसे भी समझ लीजिए। जितने भी औषधि होते हैं वे बीमारियों के लिए रामबाण होते हैं, मतलब इसको लिया जाए डॉक्टरी परामर्श के अनुसार तो ये बीमारियों को ठीक करता है, परंतु औषधियों का चुनाव और इसका ओवरडोज हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक भी हो सकता है और प्राणघातक भी हो सकता है। इसलिए बिना डॉक्टरी परामर्श का कोई औषधि, कोई दवा नहीं लेना चाहिए। तो एक बिहार बोर्ड में प्रश्न आता है कि डॉक्टर के परामर्श के बिना औषधि नहीं लेना चाहिए, क्यों? तो इसी बात को आप लिख दीजिएगा कि अधिकांश औषधि बीमारियों के लिए रामबाण होते हैं, औषधियों का चुनाव तथा ओवरडोज स्वास्थ्य के लिए हानिकारक एवं प्राणघातक हो सकता है, इसलिए बिना डॉक्टर के परामर्श के बिना औषधि या मेडिसिन नहीं लेना चाहिए। अब एक प्रश्न आपके दिमाग में आता हो, क्या ड्रग्स और मेडिसिन एक ही चीज है या अलग अलग चीज है? देखिए, विज्ञान में, केमिस्ट्री में कोई अंतर नहीं है, बिल्कुल all medicine are drugs and all drugs are medicine. परंतु ऐसी सामाजिक अवधारणाएं हैं कि ड्रग्स और मेडिसिन अलग अलग चीज है। जब भी ड्रग्स हमारे दिमाग में आता है हम लोग समझ लेते हो जरूर कोई नशीला पदार्थ है, इसको लेने से नशा आ जाएगा, बेहोशी उत्पन्न हो जाएगा, इसको लेने का लत लग जाएगा। तो जाहिर सी बात है, ऐसी सामाजिक अवधारणाएं बनी है कि वैसे रासायनिक पदार्थ जो बीमारियों का इलाज करे, बीमारियों को ठीक करे, परंतु जिसका लत न लगे उसको हम लोग दवा के श्रेणी में रखते हैं। और वैसा पदार्थ जिसको जो बीमारियों को तो ठीक करे, दर्द को तो ठीक करे, परंतु जिसको लेने का लत लग जाए, ठीक है, जो नस, नशा और बेहोशी उत्पन्न करे, उसको लोग ड्रग्स कहते हैं। समझने के लिए एक एग्जाम्पल हम दे रहे हैं, जैसे पारासीटामोल एक पेन किलर है, दर्द नाशक दवा है, इसको हम लोग लेते हैं दवा के रूप में, दर्द होता है तो यह दर्द को ठीक कर देता है, परंतु इसको लत नहीं लगता है लेने का, यह हमें बेहोशी नहीं लाता है, इसको इसको लेने से नशा नहीं होता है। परंतु हीरोइन एक पेन किलर है, याद रखिएगा, ठीक है, या हीरोइन नशीला पदार्थ भी है, इसको लेने से इंसान नशा होने लगता है, इसको लेने का लत लग जाता है, बीमारी को तो ठीक कर देगा, दर्द को तो तुरंत मार देगा, परंतु इसको लेने का लत लग जाता है, इसलिए कुछ लोग इसे ड्रग्स के श्रेणी में रखते हैं। और ऐसे दवा, ऐसे दर्दनाशक दवा जो नशा बेहोशी उत्पन्न करते हैं, इसको बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के नहीं बेचने की गवर्नमेंट का आदेश है। परंतु यह बिहार इंडिया है भैया, इंडिया में भी हम लोग वी I P राज्य में बिहार में रहते हैं और वी I P जिला सिवान गोपालगंज वाले हैं भैया, तो कहीं मिल जाएगा। तो हीरोइन, कोकीन, चरस, गांजा तो हर जगह मिल जाता है। तो केमिस्ट्री में इसमें कोई अंतर नहीं समझना है, ड्रग्स और मेडिसिन दोनों एक ही चीज है। ऐसी सामाजिक अवधारणाएं लोग बना लिए हैं कि ड्रग्स माने नशीला चीज और मेडिसिन माने दवा जिसका प्रयोग बीमारियों के इलाज में किया जाता है। तो इसे नोट करें, कुछ और मुख्य बात हम बता रहे हैं।
यह दो टर्मोलॉजी है, इसको समझ लीजिए। लेड कंपाउंड क्या है? देखिए, ड्रग डिजाइनिंग में जिस यौगिक का प्रयोग स्टार्टिंग कंपाउंड के रूप में किया जाता है उसे ही लेड कंपाउंड कहा जाता है। जैसे ये प्लांट से, ये ट्री से या फिश से, फिश का मतलब मछली होता है या जलीय जीव हो सकता है। वेनम्स माने पॉइजन माने जहर, जैसे सांप का वेनम हो, बिच्छू का वेनम हो, स्पाइडर मकड़ा का वेनम हो, लिजार्ड छिपकली का वेनम हो आदि से प्राप्त होता है। इसे लैब में भी बनाया जाता है। तो प्लांट से कुछ जो हर्ब्स जड़ी बूटी निकाल लेते हैं, पेड़ पौधे के छाल से कुछ रस प्राप्त कर लेते हैं, मछली के तेल से विटामिन ए आदि बहुत सारा चीज हम प्राप्त कर लेते हैं, सांप के जहर हो, बिच्छू के जहर हो, इससे कुछ चीज हम जो बना लेते हैं, उसी चीज को हम लोग लेड कंपाउंड के नाम से जानते हैं। याद रखिएगा। एक टर्मोलॉजी है जो कभी कभी एग्जाम में पूछा जाता है, इसको याद रखिएगा। ड्रग टारगेट्स या टारगेट मॉलिक्यूल्स क्या है, हिंदी में इसी को औषध लक्ष्य या लक्ष्य अणु के नाम से जानते हैं। देखिए, जो औषधि हम लोग लेते हैं तो हमारे शरीर में बहुत तरह के बायोमोलिक्यूल्स हैं, विटामिन्स हैं, कार्बोहाइड्रेट हैं, लिपिड्स हैं, फैट्स हैं, एंजाइम हैं, न्यूक्लिक एसिड है। तो क्या है, उसी से जाके ये जुड़ जाता है, अन्वयन क्रिया करता है और उसके बाद बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स देता है। उसी को हम लोग ड्रग टारगेट्स के नाम से जानते हैं। तो मैंने लिख दिया है कि औषध या औषधि बायोमोलिक्यूल्स जैसे carbohydrate, lipids, enzyme, protein, nucleic acid E T C से अन्वयन क्रिया कर बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स देता है, उसे ड्रग टारगेट्स के नाम से जाना जाता है। ड्रग दवा हम औषधि लेते हैं तो यह इसी से जुड़ करके हमारे शरीर के अंदर यह बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स देने लगता है। तो इसे भी याद रखिएगा, इसे नोट कर लें। चलिए इस टर्मोलॉजी को समझते हैं। बड़ा ही महत्वपूर्ण टर्मोलॉजी है जो बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं कि chemotherphy क्या है। इसी को हिंदी में हम लोग रसायन चिकित्सा के नाम से जानते हैं। देखिए, यह दो वर्ड से मिलकर बना होता है। कीमो का मतलब समझना है केमिकल्स, केमिकल्स, और थेरेपी का मतलब समझना है ट्रीटमेंट। इसका मतलब केमिकल के द्वारा इलाज। क्या हुआ इसका मतलब? केमिकल के द्वारा इलाज। Treatment of disease, treatment of disease with the help of chemicals is called chemotherapy. आप बोल सकते हो, हिंदी में कह सकते हो कि विज्ञान की वैसी महत्वपूर्ण शाखा जिसमें उपयुक्त रासायनिक पदार्थों के द्वारा बीमारियों का इलाज किया जाता है उसे chemotherphy कहा जाता है। तो आप आसानी से इसको दिमाग में बैठा लीजिए, केमिकल्स और ट्रीटमेंट। केमिकल्स के द्वारा जब ट्रीटमेंट किया जाता है बीमारियों का तो उसे ही हम लोग chemotherphy कहते हैं। एक वैज्ञानिक है पॉल एर्लिक, को फादर ऑफ मॉडर्न chemotherapy कहा जाता है। औषधि के क्षेत्र में इन्हें सिफिलिस बीमारी के इलाज हेतु उन्नीस सौ आठ में नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। एक बात याद रखें, पॉल इरलिक एक जर्मन बैक्टीरियोलॉजिस्ट हैं, याद रखिए। इन्होंने सिफिलिस बीमारी के इलाज के लिए एक दवा का निर्माण किया जिसकी एवज में इन्हें नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया। यह सिफिलिस बीमारी एक बैक्टीरिया से होने वाला बीमारी है जो एनल में पेशाब के रास्ते में छाला हो जाता है, उसके उसी बीमारी को हम लोग सिफिलिस के नाम से जानते हैं। तो इनको हम लोग क्या कहते हैं, पॉल एर्लिक को फादर ऑफ मॉडर्न chemotherapy के नाम से जानते हैं। और इन्हें औषधि के क्षेत्र में, मेडिसिन के क्षेत्र में उन्नीस सौ आठ में नोबेल प्राइज दिया गया सिफिलिस बीमारी के ट्रीटमेंट के लिए। तो कोई पूछे कि chemotherpy क्या है तो आप आसानी से बता दीजिएगा, इसे नोट कर लें। चलिए तो हम लोग classification of drugs, drugs या औषधि का वर्गीकरण देख लेते हैं। इसके फंक्शन के आधार पे ड्रग्स को कई वर्गों में बांटा गया है। कुछ ड्रग्स और मेडिसिन का आपको अध्ययन करना है। उसमें सबसे पहला हम अध्ययन करेंगे Antacids, जिसको हिंदी में परती अम्ल कहते हैं। आपको पता ही होगा कि हमारे पेट में, हमारे आमाशय में एच सी एल का निर्माण होता है, गैस्ट्रिक जूस में एच सी एल बनते हैं और जब इसी की मात्रा अधिक हो जाती है, इसकी सांद्रता बढ़ जाती है, तो हमको हाइपर एसिडिटी होने लगता है। और यह ज्यादा दिन तक हमारे पेट में गैस बनने लगे, ढेकार आने लगे, तो यह बीमारी अल्सर में तब्दील हो जाएगी, आपको गैस्ट्रिक की बीमारी हो जाएगी। तो इस हाइपर एसिडिटी को नियंत्रित करने के लिए पेट में जो पेट के जो पी एच जो होते हैं वह क्या हो जाता है, घट जाता है, जिसके कारण हम एसिडिटी होने लगता है पेट में। उसी को नियंत्रित करने के लिए जिस हम लोग औषधि का प्रयोग करते हैं उसी को एंटासिड कहते हैं। तो आप आसानी से डिफाइन कर सकते हो, उदाहरण याद होना चाहिए कि वह ऐसा औषधि या रासायनिक पदार्थ जो हाइपर एसिडिटी को खत्म करता है तथा आमाशय अर्थात पेट के पी एच को उचित स्तर तक बनाए रखता है, उसे एंटासिड कहा जाता है। डिफिनीशन याद रखिएगा, परीक्षा में चूंकि लिखना पड़ता है। पेट में अत्याधिक एच सी एल बनने के कारण ही हाइपर एसिडिटी होता है। तो इस हाइपर एसिडिटी को कंट्रोल करने का दो ही उपाय है, या तो इस पेट में जो अम्ल बने हुए हैं उसको न्यूट्रलाइज कर दिया जाए, उदासीन कर दिया जाए। तो कोई ऐसा पदार्थ खाया जाए, पेट में अम्ल बना है, कोई क्षारीय पदार्थ को खा लिया जाए कि उससे अभिक्रिया करके उसे उदासीन कर दे, या नहीं तो पेट में पेट के पी एच को बढ़ा दिया जाए। आपको पता है कि पी एच का मान सात से कम होता है तो अम्लीय होता है और सात से अधिक होगा तो क्षारीय होगा। तो इसको दो ढंग से रोका जा सकता है। पहला ढंग क्या है कि पेट में बने हुए अम्ल को न्यूट्रलाइज कर दिया जाए, या नहीं तो पेट के पी एच को बढ़ा दिया जाए, या नहीं तो दूसरा तरीका है कि एच सी एल जो पेट में बन रहा है, अम्ल जो बन रहे हैं, उसको बनने से रोक दिया जाए। तो कुछ ऐसे औषधि होते हैं जो हम लोग प्रयोग में लाते हैं, रासायनिक पदार्थ, जो क्या करते हैं, पेट में बने हुए अम्ल को न्यूट्रलाइज कर देते हैं या पेट के पी एच को बढ़ा देते हैं। उसमें सबसे अधिक प्रयोग होता है खाने वाला सोडा, ठीक है, जिसको हम लोग सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं। इनो साल्ट होता है या सोडियम बाइकार्बोनेट और साइट्रिक एसिड का मिश्रण होता है। इनो साल्ट हर जगह बिक रहा है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जिसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहते हैं, इसका जेल बिक रहा है। मैग्नीशियम कार्बोनेट, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड का जेल, मैग्नीशियम ट्राइसिलिकेट, एल्युमिनियम phosphate, ये सब क्या करते हैं, यह पेट के पेट के पी एच को बढ़ा देते हैं या पेट में बने हुए अम्ल को न्यूट्रलाइज कर देते हैं। कुछ औषधि है जो मार्केट में दवा के रूप में बिकती है, जैसे रेनिटिडिन, याद रखिए कि जेंटेक के नाम से मार्केट में बिकता है, एसी लॉक, जेंटेक, हर गांव में औरत अनपढ़ तक कहती है कि तनी एगो गैस के गोटी एसी लॉक जेंटेक दे दो, तो अरे भाई रेनिटिडिन उस दवा का नाम है। कंपनी उसको एसी लॉक से बनाएगी, जेंटेक से नाम से बनाएगी, आप उसे कमलेश लॉक के नाम से बना दीजिए, उसे संजीव लॉक के नाम से बना दीजिए, वो अलग चीज है। उस दवा का नाम है रेनिटिडिन। विश्व में सबसे अधिक प्रयोग में होने वाला एंटासिड है रेनिटिडिन। उसी के जगह पर सिमेटिडिन का प्रयोग किया जाता है। और ऐसे औषधि हमेशा खाली पेट ही लेना चाहिए। आजकल और भी महत्वपूर्ण तगड़ा मेडिसिन का प्रयोग डॉक्टर कर रहे हैं, जिसका नाम है पेंटापाराजोल। पेंटापराजोल, पेंटापाराजोल, रेबीपाराजोल, रेबीपाराजोल हो सकता है, लैंसो लैंसोपाराजोल हो सकता है, इसके जगह पर ओमीपाराजोल, ओमीपाराजोल हो सकता है, या बहुत ही आधुनिक मेडिसिन है जिसका प्रयोग हाइपर एसिडिटी, गैस को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है, याद रखिएगा। तो एग्जाम में पूछे एंटासिड क्या है, तो परिभाषा लिख के इन एग्जाम्पल में से आपको एग्जाम में लिखना है रेनिटिडिन, पेंटापाराजोल, रेबीपाराजोल, लैंसोपाराजोल, ओमीपाराजोल। और याद रखिएगा जो डॉक्टर दवा लिखता है कि खाली पेट खाओ, हमेशा याद रखिएगा वो गैस का ही दवा है। तो हमारे पेट में किस अम्ल के बनने से हाइपर एसिडिटी हो जाता है, एच सी एल के बनने से, याद रखिएगा। एक और बात नोट में याद रखिएगा कि आपके दिमाग में आता होगा कि सर जानवरों के, याद कुत्ता है, बिल्ली है, शेर है, बाघ है, उनके भी पेट में एच सी एल ही बनते हैं, ठीक है, उच्च सांद्रता वाले, याद रखिएगा उच्च सांद्रता उच्च सांद्रता वाले H C L ही बनता है, जिसके कारण वह कच्चे मांस और हड्डी को भी पचा लेते हैं। दूसरा महत्वपूर्ण नोट याद रखिएगा, आपको हम बताए होंगे, मैट्रिक में भी पढ़ के आए होंगे कि व्यायाम करने के बाद, एक्सरसाइज करने के बाद आपके मांसपेशियों में दर्द, जकड़न, ऐंठन पैदा हो जाता है। तो हमारे मांसपेशियों में कौन सा एसिड बन जाता है? लैक्टिक एसिड बन जाता है। लैक्टिक एसिड बनने के कारण ही हमारे शरीर में ऐंठन, मांसपेशियों में ऐंठन, दर्द, जकड़न उत्पन्न हो जाता है। और ये भी बात याद रखें, लैक्टिक एसिड में कायरल कार्बन एटम एक होता है। तो इन तमाम बातों को याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम कुछ और औषधियों का चर्चा करेंगे। धन्यवाद।